नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। मैट्रिक परीक्षा देने से पहले जान ले ये जरूरी बातें। देश का दूसरा सबसे बड़ा IT park Bihar में यहां बनकर हुआ तैयार। मोटे अनाज को लेकर केंद्रीय मंत्री का ऐलान। Bhojpuri actress Akshara Singh के टिंकिया सॉन्ग पर इस बच्चे ने मचाया धमाल। बीसीसीआई ने बदला भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया टेस्ट सीरीज का शेड्यूल। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। मैट्रिक परीक्षा देने से पहले जान ले ये जरूरी बातें। कल से Bihar विद्यालय परीक्षा समिति की ओर से मैट्रिक की परीक्षा की शुरुआत होने वाली है, जो कि 22 फरवरी तक चलेगी। ऐसे में समिति के द्वारा सेकंड शिफ्ट की परीक्षा के समय में बदलाव कर दिया गया है। बता दें कि पहले जो परीक्षा एक पैंतालीस से पांच बजे तक होनी थी, उसके समय को बदलकर अब दो बजे से शाम पांच पंद्रह तक निर्धारित कर दिया गया है। बता दें कि इस परीक्षा में पूरे राज्य भर से कुल सोलह लाख पैंतीस हजार तीन सौ तिरासी परीक्षार्थी शामिल होंगे। मालूम हो कि मैट्रिक की परीक्षा दो पाली में आयोजित की जाएगी, लेकिन इस परीक्षा को देने से पहले छात्र छात्राओं को कुछ जरूरी नियम जानना जरूरी है। बता दें कि परीक्षा में स्टूडेंट्स को जूता मोजा पहनकर शामिल नहीं होना है। परीक्षा केंद्र में परीक्षार्थियों को परीक्षा शुरू होने से 30 मिनट पहले प्रवेश कर जाना है। वहीं वैसे परीक्षार्थी जिनके एडमिट कार्ड में किसी प्रकार की त्रुटि है, तो वैसे परीक्षार्थियों को अपने साथ परीक्षा केंद्र पर अपना एक पहचान पत्र लेकर जाना अनिवार्य है। NIDJAM 2023 में Bihar के खिलाड़ियों ने जीता सात पदक। बीते दिन Bihar की राजधानी पटना के पाटलिपुत्र खेल परिसर में चल रहे राष्ट्रीय अंतर जिला जूनियर एथलेटिक्स मीट का समापन दिन था, जिसमें Bihar के खिलाड़ियों के द्वारा सात पदक जीते गए, जिसमें तीन गोल्ड, तीन सिल्वर और एक ब्रॉन्ज मेडल है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Bihar के जिन खिलाड़ियों के द्वारा सात पदक जीते गए हैं, उनमें जमुई के अभय पांडे, जमुई के आशीष कुमार, सिवान की अलका कुमारी, रोहतास का पीयूष कुमार, पटना का प्रशांत कुमार, जमुई का वीरेंद्र यादव के नाम शामिल है। बता दें कि Bihar में हुए इस आयोजन को लेकर देश भर से आए खिलाड़ी, उनके प्रशिक्षक और मैनेजर काफी संतुष्ट दिखे। आईएएस केके पाठक का वीडियो लीक करने वाले पर होगी कार्रवाई। कुछ दिनों पहले आईएएस केके पाठक का एक वीडियो वायरल हुआ था, जिसमें उन्होंने अपने से सीनियर अधिकारियों और Bihar के लोगों के खिलाफ आपत्तिजनक बातें कही थी। हालांकि इसके बाद सरकार के द्वारा उन पर तो किसी प्रकार का कोई एक्शन नहीं लिया गया, लेकिन अब उस व्यक्ति की तलाश की जा रही है जिसने आईएएस केके पाठक के वीडियो को बनाकर उसे लीक किया था। इसको लेकर Bihar पुलिस की एक खास दस्ता यानी कि आर्थिक अपराध इकाई के द्वारा यह पता किया जाएगा कि किसने आईएएस केके पाठक के वीडियो को लीक किया था। बता दें कि ईओयू के द्वारा यह जांच Bihar लोक सेवा एवं ग्रामीण विकास संस्थान यानी बिपार्ड की शिकायत के बाद शुरू की गई है। देश का दूसरा सबसे बड़ा IT park Bihar में यहां बनकर हुआ तैयार। बहुत जल्द ही देश का दूसरा सबसे बड़ा IT park Bihar में बनकर तैयार होने वाला है। बता दें कि इस पार्क का निर्माण लगभग नौ दशमलव दो आठ करोड़ की लागत से Bihar के दरभंगा के लहेरियासराय के रामनगर में किया जा रहा है, जो कि मार्च तक पूरा हो जाएगा। इसके बाद इस भवन को संबंधित विभाग को सौंप दिया जाएगा।
इस IT park में विदेशों की डेढ़ दर्जन से अधिक कंपनियां अपना ऑफिस खोलने वाली है। यहां सभी तरह की सुविधाएं उपलब्ध होंगी। इसके निर्माण से न केवल मिथिला के युवाओं को बल्कि पूरे Bihar के IT sector से जुड़े युवाओं को लाभ मिलेगा। इसके साथ ही ऐसी उम्मीद की जा रही है कि इसके खुलने से दरभंगा में ऐप डेवलपमेंट के साथ सॉफ्टवेयर आर्किटेक्ट इंजीनियरों को भी रोजगार प्राप्त करने का अवसर मिलेगा। जारी हुई Bihar के CO की परफॉर्मेंस रिपोर्ट। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के द्वारा राज्य के CO की परफॉर्मेंस रिपोर्ट जनवरी महीने की जारी की गई है, जिसमें नंबर एक पर पंचानवे दशमलव चार फीसदी मार्क्स के साथ बांका जिले के अमरपुर अंचल का नाम है। वहीं दूसरे नंबर पर चौरानवे दशमलव नौ छह प्रतिशत अंक के साथ सीतामढ़ी का बाजपट्टी, तीसरे नंबर पर चौरानवे दशमलव तीन नौ प्रतिशत अंक के साथ बांका का रजौन, तिरानवे दशमलव छह नौ प्रतिशत अंक के साथ चौथे नंबर पर सीतामढ़ी का मेजरगंज, तिरानवे दशमलव पांच शून्य प्रतिशत अंक के साथ पांचवें नंबर पर बांका का बरहट अंचल का नाम शामिल है। वहीं अगर सबसे खराब प्रदर्शन वाले अंचल की बात करें तो सबसे खराब प्रदर्शन चौवालीस दशमलव चार सात प्रतिशत अंक के साथ गया का परिया अंचल है। बता दें कि यह रैंकिंग विभाग के द्वारा अंचल अधिकारियों से लेकर डीएसएलआर और राजस्व एमडीएम के कामों की समीक्षा कर किया जाता है। अब बार बार नहीं देना होगा बीपीएससी पीटी की परीक्षा। अगर आप भी उन छात्र छात्राओं में से हैं जो बीपीएससी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि आयोग के द्वारा बीपीएससी पीटी परीक्षा को लेकर एक बड़ा फैसला लिया गया है, जिसके तहत अब छात्र छात्राओं को बार बार बीपीएससी की पीटी परीक्षा नहीं देनी होगी। Bihar लोक सेवा आयोग की ओर से आगे से कई मिलती जुलती परीक्षाओं के लिए कंबाइंड पीटी परीक्षा लेगा। हालांकि इसके लिए आयोग की ओर से अलग अलग रिजल्ट जारी किया जाएगा और साथ ही अलग अलग मेरिट लिस्ट भी जारी किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आयोग के द्वारा यह बदलाव बीपीएससी उनहत्तरवीं पीटी से किया जाएगा, जो कि 30 सितंबर को होने वाला है। इसके साथ ही अभ्यर्थियों की मांग को ध्यान में रखते हुए आयोग के द्वारा ई ऑप्शन को भी हटाने पर राय लेकर निर्णय लिया जाएगा। जानिए राज्यपाल VR Arlekar का राजनीतिक सफर। बीते दिन Bihar के नए राज्यपाल के रूप में VR Arlekar को नियुक्त किया गया है। इन्होंने अपना राजनीतिक यात्रा बतौर कार्यकर्ता उन्नीस सौ नवासी में भाजपा में शामिल होकर की थी, जिसके बाद वे भाजपा के महासचिव बने और फिर दक्षिण गोवा के अध्यक्ष बनकर पार्टी के लिए काम किया। इसके बाद फिर ये बास्को और फिर पेरनेम से विधायक बने। उन्हें गोवा की भाजपा सरकार में कैबिनेट मंत्री भी बनाया गया। VR Arlekar ने पंचायत, पर्यावरण और वन मंत्री का दायित्व भी निभाया है। इसके बाद वे दो हज़ार दो में गोवा विधानसभा के अध्यक्ष बने। इससे पहले वे गोवा विधानसभा कार्य मंत्रणा समिति के अध्यक्ष रहे। इन्होंने गोवा औद्योगिक विकास निगम के अध्यक्ष के पद की जिम्मेदारी भी संभाली है। इसके अलावा वे गोवा राज्य अनुसूचित जाति और अन्य पिछड़ा वर्ग वित्तीय विकास निगम के अध्यक्ष भी बने। भोजपुरी एक्ट्रेस अक्षरा सिंह के टिंकिया सॉन्ग पर इस बच्चे ने मचाया धमाल। भोजपुरी एक्ट्रेस अक्षरा सिंह का एक रैप सॉन्ग टिंकिया सारे गामा हम भोजपुरी चैनल पर रिलीज हुआ है, जिसके बाद अब उनके इस गाने पर मशहूर वीडियो क्रिएटर हिमांक मिश्रा के द्वारा भी रील बनाया गया है, जिसे उनकी मां रितु राज के इंस्टाग्राम पर शेयर किया गया है, जो लोगों को काफी पसंद आ रहा है। बता दें कि हिमांक मिश्रा के इस वीडियो को खुद अक्षरा सिंह के द्वारा अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर शेयर किया गया है और लिखा है, मेरा छोटू हीरो। और अब तक इस रील को बत्तीस हजार से ज्यादा लाइक मिल चुके हैं। इसके साथ ही इस रील पर लोग खूब कमेंट भी कर रहे हैं। एक यूजर लिखता है कि वाह क्या बात है, तो वहीं दूसरा यूजर लिखता है वाह सुंदर, वेरी ब्यूटीफुल। मोटे अनाज को लेकर केंद्रीय मंत्री का ऐलान। मोटे अनाज के प्रति लोगों में जागरूकता लाने को लेकर केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे के द्वारा कहा गया है कि प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व मार्गदर्शन में लोगों में जागरूकता के लिए कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। मिलेट को प्रोत्साहन और बढ़ावा सिर्फ खाद्यान्न की जरूरतें ही पूरी नहीं करेगा, बल्कि नए स्टार्टअप को इसके प्रोडक्ट्स दुनिया के सामने लाने का मौका मिलेगा। इसके साथ ही इससे Bihar के लोगों के लोगों को रोजगार का भी अवसर मिलेगा। उन्होंने कहा कि मिलेट उत्पादन से प्रोसेसिंग तक के काम में विशेषकर महिलाओं को जोड़ा जा सकता है। आज देश दुनिया में मिलेट का प्रमुख उत्पादक है, जिसमें Bihar का प्रमुख योगदान आने वाले समय में और बढ़े, इसके लिए हमें अभी से प्रयास करना होगा। Holi के दौरान नहीं होगा इंटर व मैट्रिक का मूल्यांकन। Bihar बोर्ड के मैट्रिक और इंटर के मूल्यांकन को लेकर Bihar माध्यमिक शिक्षक संघ के महासचिव सह पूर्व सांसद शत्रुघ्न प्रसाद सिंह के द्वारा कहा गया है कि संघ के प्रतिनिधि मंडल के साथ Bihar बोर्ड अध्यक्ष की बैठक में यह फैसला लिया गया है कि Holi के दौरान इंटर और मैट्रिक का मूल्यांकन कार्य नहीं किया जाएगा, यानी कि Holi के दौरान यह मूल्यांकन का काम बंद रहेगा। इसके साथ ही बैठक में बैठक के संघ के द्वारा अध्यक्ष आनंद किशोर के सामने कई मांग भी रखे गए, जिसमें विद्यार्थियों से समिति द्वारा लिए जाने वाले आवेदन शुल्क को विद्यालय को दिए जाने, मूल्यांकन निदेशक से लेकर वीक्षकों, परीक्षकों, लिपिकों और प्राचार्यों को दी जाने वाली राशि में कम से कम 25 फीसदी किए जाने और केंद्र से 8 किलोमीटर से अधिक दूरी पर शिक्षकों और कर्मियों को यात्रा भत्ता देने की मांग शामिल है। Ramcharitmanas पर मांझी का बड़ा बयान। कुछ दिनों पहले Bihar के शिक्षा मंत्री के द्वारा Ramcharitmanas को लेकर बयान दिया गया था, जिसको लेकर पूरे देश में बवाल मचा था। वहीं अब Ramcharitmanas पर Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी के द्वारा एक बड़ा बयान दिया गया। उन्होंने कहा कि Ramcharitmanas मेरे लिए भी पूज्य महाकाव्य है, लेकिन इसके बावजूद भी उसमें की कुछ पंक्तियां पर मुझे आपत्ति है, लेकिन हम Ramcharitmanas को गलत नहीं कह सकते, इसमें बहुत सारी अच्छी बातें भी लिखी गई है। उन्होंने कहा कि इस ग्रंथ में राजनीति के लिए भी कई अच्छी बातें लिखी गई है। इसमें लिखा गया है कि दूसरों की भलाई करने से पुण्य होता है। उन्होंने कहा कि हमें हंस की तरह होना चाहिए, जैसे हंस पानी से दूध निकालकर पी लेता है, वैसे ही हमें भी Ramcharitmanas से दूध और पानी को अलग कर लेना चाहिए। अमित शाह के Bihar दौरे को लेकर Lalan singh का बयान। गृह मंत्री अमित शाह के दौरे को लेकर बीते दिन जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष राजीव रंजन सिंह उर्फ Lalan singh के द्वारा जेडीयू प्रदेश कार्यालय से लौटने के क्रम में संवाददाताओं से बातचीत करते हुए कहा गया कि अगर वो Bihar आ रहे हैं तो इसमें कौन सी बड़ी बात है, हर व्यक्ति का अधिकार है कि वह हर राज्य में घूम सकता है। अगर अमित शाह यहां आ रहे हैं तो इसमें क्या बुराई है, वो आए और यहां घूमे। इसके साथ ही पूर्णिया में महागठबंधन की होने वाली रैली को लेकर कहा कि हाँ, वहां तो हमारी रैली होगी ही। इसके अलावा जब उनसे उपेंद्र कुशवाहा द्वारा बुलाई गई बैठक के बारे में सवाल किया गया तो उन्होंने इस पर कोई जवाब नहीं दिया।
लालू के लौटते ही एक्शन में RJD. RJD supremo Lalu Prasad Yadav Singapore से शनिवार की रात आठ बजे भारत लौट आए हैं। वहीं अब उनके भारत में आगमन हो जाने के बाद कार्यकर्ताओं में जोश भरने और बूथ स्तर तक पार्टी को मजबूत करने के लिए तैयारियां शुरू कर दी गई है। इसके बीच यह भी खबर आ रही है कि उन जिलाध्यक्षों की छुट्टी कर दी जाएगी जो पार्टी हाईकमान के दिशा निर्देश के अनुरूप सक्रिय नहीं है। मिली जानकारी के अनुसार सबसे पहले राज्य के दस जिलों के जिलाध्यक्ष बदले जाएंगे, जिनमें नालंदा, शिवहर, पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, गया, सिवान, मुंगेर, शेखपुरा व मधुबनी शामिल है। इसके साथ ही पार्टी के एक करोड़ सदस्य बनाने के लक्ष्य के विरुद्ध एक करोड़ सात लाख सदस्य बनाए गए हैं। बीसीसीआई ने बदला भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया टेस्ट सीरीज का शेड्यूल। एक से पांच मार्च के बीच होने वाले भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया टेस्ट सीरीज का तीसरा मुकाबला धर्मशाला में खेला जाना था, जिसे अब बीसीसीआई के द्वारा बदलकर इंदौर शिफ्ट कर दिया गया है। बता दें कि इस बात की जानकारी बोर्ड के द्वारा आज सुबह प्रेस रिलीज करके दी गई है। बीसीसीआई ने लिखा है, बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के लिए भारत के मास्टर कार्ड ऑस्ट्रेलिया दौरे का तीसरा टेस्ट, जो मूल रूप से एक से पांच मार्च तक एचपीसीए स्टेडियम धर्मशाला में होने वाला था, अब इंदौर में होलकर स्टेडियम में स्थानांतरित कर दिया गया है। क्षेत्र में कठोर सर्दियों की स्थिति के कारण आउटफील्ड में पर्याप्त घास घनत्व नहीं है और पूरी तरह से विकसित होने के लिए कुछ समय की आवश्यकता होगी। बता दें कि भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया का दूसरा टेस्ट मैच सत्रह से इक्कीस फरवरी के बीच दिल्ली में खेला जाएगा। तीसरा टेस्ट मैच एक से पांच मार्च के बीच इंदौर में और चौथा टेस्ट मैच नौ से तेरह मार्च के बीच अहमदाबाद में खेला जाएगा। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी सोमवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है कमलेश शर्मा, अमित कुमार यादव, कुमारी संजना, मृत्युंजय कुमार, रन्नू गोलू कुमार, मुटु रंगीला, सैलजा कुशवाहा, राजकुमार प्रसाद, अनवर करीम खान, निधि यादव, रंजीत मिश्रा, घनश्याम चौधरी, कविता कुमारी, मोहम्मद सकीर हुसैन, शंकर मुखिया। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार किसानों के मुनाफे को बढ़ाने के लिए सरकार को क्या-क्या कदम उठाने चाहिए? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।